Subordination का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Subordination का दो तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो इसका मतलब होता है अधीनता, परतंत्रता, अधीनीकरण या परवशता, यानी कि इन सब का लगभग एक ही मतलब है कि किसी दूसरे के वश में होना या किसी दूसरे के अधिकार क्षेत्र में होना या किसी दूसरे के अंतर्गत होना, किसी दूसरे के अधीन होना, यानी कि आज़ाद नहीं होना, यानी किसी दूसरे के मर्जी आप पर चलती है तो इसका मतलब कि आप किसी के अधीन हैं। और दूसरा, जब हम ग्रामेटिकल कंसेप्ट की बात करते हैं या लिंग्विस्टिक की बात करते हैं तो Subordination का मतलब होता है कि जो भी कोई वाक्य होता है उसमें एक तो मेन क्लोज होता है, एक सबऑर्डिनेट क्लोज होता है, यानी कि एक तो इंडिपेंडेंट क्लोज होता है जिसका अपने आप में मतलब होता है, और एक क्लोज होता है जिसका अपने आप में मतलब नहीं होता, लेकिन वो जो इंडिपेंडेंट क्लोज होता है उसमें कुछ वैल्यू ऐड करता है। यानी कि जैसे आप कहें wherever they go they always bring their dog, यानी कि वे जहाँ भी जाते हैं हमेशा अपना कुत्ता साथ लाते हैं। तो इसमें ये हुआ वेयर एवर दे गो जो है वो सबऑर्डिनेट क्लोज है और दे ब्रिंग their dog यानी कि वो अपना कुत्ता साथ लेकर आते हैं, तो इसमें ये जो है वो आपका इंडिपेंडेंट क्लोज है। तो एक इसका इस तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस से इसको और अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि स्पष्ट संचार अधीनता की एक अच्छी तरह से संरचित प्रणाली पर निर्भर करता है, तो आप कहेंगे clear communication relies on a well structured system of subordination. या फिर आप ये कहना चाहें कि किसी कंपनी के भीतर व्यवस्था और संगठन बनाए रखने के लिए अधीनता आवश्यक है, तो आप कहेंगे subordination is essential to maintain order and organisation within a company.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।